नमस्कार दोस्तों तो tata STOCKS पे एक बहुत बड़ा खतरा था जो आज टल गया। देखिए, एक अच्छा इंसान होता है, उसके बहुत सारे, क्योंकि अच्छा काम करने वालों को खींचने वालों की कमी नहीं होती ना, ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो उसको पीछे खींचना चाहते हैं। तो ऐसे ही एक इंसान की वजह से tata STOCKS पे बहुत बड़ा खतरा था। अगर ये खबर हो जाती, सुप्रीम कोर्ट कोर्ट का ऑर्डर tata के खिलाफ आ जाता RATAN TATA के, तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती थी। और ये वो इंसान है जो सुप्रीम कोर्ट तक लेके गए थे RATAN TATA को और कहना चाहते थे कि कंपनी उनके हवाले कर दी जाए एक तरह से। तो सुप्रीम कोर्ट ने आज क्या किया, tata वर्सेस मिस्त्री का जो केस था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि साइरस मिस्त्री की प्ली को रिजेक्ट कर दिया गया। साइरस मिस्त्री ने कहा था कि उन्हें अनलॉफुली या फिर अनएथिकली हटाया गया अपनी पोस्ट से, साइरस मिस्त्री को कभी सीईओ बनाया गया था, बट सुप्रीम कोर्ट ने आज इस प्ली को हटा दिया। और इसके बाद जो RATAN TATA का बयान आया तो उन्होंने क्या कहा है कि आज सुप्रीम कोर्ट ने एथिकल बातों को, एथिक्स दिखाए हैं जुडिशरी की, जो सही डिसीजन था वो दिया था। तो ये एक बड़ा डिसीजन है। अगर आज केस हार जाते RATAN TATA, तो अगर साइरस मिस्त्री को गलती से भी सीईओ बना दिया जाता फिर से, तो tata के स्टॉक्स में भयंकर गिरावट देखने, वैसे ही मार्केट प्रेशर में एक और बुरी खबर नहीं जल सकते थे tata STOCKS. तो ये ध्यान रखिए, अच्छी खबर है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, पर हाँ बहुत शानदार न्यूज़।